हेलो दोस्तो हेलो दोस्तो मैं आज मुहासे के बारे में बात करेंगे दोस्तो मुहासे एक पहुती खतरनाक चीज होती है जो हमारे चेहरे को खराब कर देती है दोस्तो मुझे मुहासे तीन साल तक दोस्तो हुआ था और मैंने इस मुहासे से बहुत परसान था दोस्तो और मैंने हर थ्रह का ट्रीटम्यार्स कर लिया जाहिए भी हों अंग्रेजी अलुपाइथी हमोप्ति याْ और से मैंने हर तरे अपना लिया तब भी मेरे मुहां से खतम नहीं हुआ मुहां से विसकली दोस्तों दो प्रकार की होते हैं एक मुहां से किली मुहां से होते हैं एक फोड़े वाले होते हैं मुहां से एक बार हो जाने एक बात ये जल्दिक नहीं जाते हैं दोस्तों जिसको मुहां की कमी हो जाती है जिससे वो कहीं जान ही पाता है उसे शरम लगने लगता है तो सट आर महा से ऐसी चीज होती है कि अगर आपके एक मुहा से हो गया और उसको आप नाखुन से उसे फोड़ देते हैं तो उसके जगह पर आपको पांच-छे मुहां से निकल जाते हैं रूब जाते हैं इसी तरह हमारे मुहां से बढ़ते जाते हैं और हमारे पूरे चेहरे को खराब कर देते हैं दोस्तों मुहां से एक ऐसी चीज है जिसे हमें इसको इसे नहीं अपने फोड़ना चाहिए या इसे चेण चाहिए कि चेण चाहिए कि चेण करने से इसमें बहुत तेजी से ब्रीदी होता है और हमारे चेहरे को पूर्ण रुप से खराब कर देता है इसलिए दोस्तों मुहां से हो जाए तो आप लोग हमेशा श्रवधा रहने चाहिए किसे चण चान ना करें जब मुझे हुआ था दोस्तों तो तीन साल तक मैं इससे बहुत पीडित था मैं मुझे मैं कोई सी भी ट्रीटमेंट काम नहीं किया मैं क्या बत जब जदा इससे मैं पीडित रहने लगा और मेरा कंविडेंश लेवार बहुत ही कम हो गया था दोस्तों इसलिए मैं आप लोग से यहीं कह रहा हूं कि आगर आप मेरे नुख्सकों को अपनाएगा दोस्तों तो यह आपके मुहां से हमेशा हमेशा कर यह खत्म हो जाएगा जिस दिन से अगर मेरा नुख्सका आप अपलाई किजिएगा लगाना स्टार्ट किजिएगा उस दिन से ही आपका मुहां से बहर ना बंद हो जाएगा निकलना बंद हो जाएगा आपका मुहां से धीरे धीरे यानि हम गायरेंट सो परसंट दोसो परसंट आपको ग्रांट इखेँ लिए नहीं और आपका चेहरा ग्लो हो जाएगा और चेहरा पर चमक आने लगी दोस्तों अगर जिन भाईव कितने भाई बाहन को तो इसके चलते साधी नहीं होती दोस्तों लड़की को ते इस और प्रोलम होती है दोस्तों इसलिए आप लोग हमेशा सतर कर रहें कि मौहां से हो जाए तो आप उसे च्छन च्छन ना करें और मैं जो बता रहा हूं दोस्तों कि मैं इस अनभाव किया हू हूं जो अनभाव किया होता है वहीं वहीं अच्छा से आप लोग के बारे में आप में बता सकता है जी क्या है इससे कितने परकार के हम लोग को हानी होती है इसलिए दोस्तों मैं जो कहाने जा रहा हूं ध्यान से कर जिए अपलाई कर जिए हंडेट नहीं 200% ग्रांटे दे wichtig वहारा हों कि आपको मुखा से ठीक होँगे दोस्तों सबसे पेले आपको यहां पे नीम प्यस्ट दिखाई दे रहा है नीम साभून दिक रहा है और पतंजली के एकाता नीम घंवति इन सब्सक्रया आपको पीचा से ले लेना अगर आपके पास नीम नीम प्यस्ट है तो आप उसे उज़ कर सकते हैं और अगर आपके पस्ट नीम पेश्ट नहीं है तो नीम सावुन अपलाईए बजार से किसी भी स्वापर मिल जाता रहा है इस नीम सावुन को आप दिन में तीन बार अपलाई किजिए सुबह साम और दो पहर लगाईए उसे और एक मिनट तक अगर इसके साथ आप बजार से पतन जली के ही नीम घनवाटी आती है दोस्तों जिसका अंदाम 90 रुपे करीब है आप लाइए और इसे एक एक टेबलेट रोज खाईए रोज खाईए इससे आपको बलट के जितना भी वह पुरिफाई हो जाएगा और आपका चेहरा ग्रो करने लगा दोस्तों अगर आपको नीम नीम के पती पतिया और जिनल मिल जाती है तो आप लाइए और उसे पेश्ट बनाएए और उसे अपने चेहरे पर अपलाई केजिए दो आदा घंटा के बाद अच्छे अपने चेहरे धोलेजिए आपके इससे भी पंद्रे दिन आपको लगाने इतरी का मैं बता रहा हूं दोस्तों दीन में तीन बार लगाना है सुबह साम और दो पर एक मिनट तक उसको लगा के उसी तरह रहने देजिए उसके बाद स्वक्ष पानिस उसे अच्छी तरह से अपने चेहरे को वास कर लिजिए दोलीजिए और अपने चैनल एसके हेल्थ को सब्सक्राइब के लिए लाइक करें और शेयर किजिए इतना शेयर किजिए कि हर्ट लोग इससे पिरित हो उसक्ष हो जाए